हेलो बेटा, अब हम चेक करेंगे कॉन्टीन्यूटी फंक्शन की। तो पहला वाला आपको बताता हूँ कैसे होगा ये। हमें चेक करनी continuity at x is equal to zero पर चेक करनी है, ठीक है। तो आपको पता है कॉन्टीन्यूटी कैसे चेक करते हैं। एक तो निकालते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट, एक निकालते हैं बेटा राइट हैंड लिमिट, और एक निकालते हैं वैल्यू ऑफ द फंक्शन. अब क्योंकि जीरो की बात कर रहे हैं तो एफ ऑफ जीरो निकालेंगे। तो ये तीनों चीज़ें कहाँ से निकलेंगी आपको सोचना पड़ेगा। लेफ्ट हैंड लिमिट जीरो का मतलब क्या हुआ, जीरो से छोटा, जीरो से छोटा मुझे लेना है, तो जीरो से छोटा किस पर आ रहा है आपका, यहाँ पर दिख रहा है x is less than zero, तो ये वाला मुझे दे देगा लेफ्ट हैंड लिमिट, तो ये वाला अपने आप क्या दे देगा, राइट हैंड लिमिट। और वैल्यू ऑफ द फंक्शन कौन देगा, एफ ऑफ जीरो, मतलब जीरो जिसके अंदर होगा। तो जीरो किसके अंदर बेटा, जीरो आपका इस वाले के अंदर है, क्योंकि x is greater than equal to zero कह रहा है, तो जीरो आपका इसके अंदर है। क्लियर होगी बात। तो अब मैं सॉल्व करना शुरू करता हूँ इसको, इस फंक्शन को सॉल्व करना शुरू करता हूँ। देखो क्या आएगा, लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आ जाएगी बेटा, लेफ्ट हैंड लिमिट आ जाएगी आपकी limit h tending to zero और sine of zero minus h divided by zero minus h. Clear होगी बात। तो इसको आप क्या लिखोगे, इसको आप लिख सकते हो limit h tending to zero sine of minus h divided by minus h. Clear है। अब एक चीज़ बताना, जो यहाँ पर लिखा हुआ है वो ही यहाँ पर लिखा हुआ है, सेम वैल्यू लिखी हुई है, तो इसका फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। क्योंकि फार्मूला होता है कि limit x tending to zero sine x by x क्या होता था, वन होता था। मतलब जो भी साइन के साथ आपकी वैल्यू होती थी वही अगर नीचे है तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाती, फाइनल लिमिट क्या आ जाती थी, वन आ जाती थी। तो लेफ्ट हैंड लिमिट तो डायरेक्ट आ गई आपकी वन। अब मैं बात करता हूँ किसकी, राइट हैंड लिमिट की। वो कितनी आएगी बेटा, वो आ जाएगी limit h tending to zero, ये आ जाएगा बेटा। अब क्योंकि जीरो से ज़्यादा है तो जीरो प्लस एच चलेगा और प्लस में कितना, वन, तो ये आ जाएगा आपका जा करके limit h tending to zero और यहाँ क्या आएगा, एच प्लस वन। अब एच की वैल्यू मैं क्या लिख दूंगा, यहाँ पर जीरो लिख दूंगा, तो क्या आ जाएगा आंसर मेरा, वन आ जाएगा। अब लास्ट चीज़ बची बेटा मेरी f of zero. F of zero मेरा कहाँ से आएगा, ये आएगा जा करके जीरो प्लस वन हो जाएगा, एक्स प्लस वन से आएगा ना, तो जीरो प्लस वन, जीरो लिख दूंगा एक्स की जगह, तो कितना आ जाएगा, ये वन आ जाएगा। अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये चीज़ वन है, value of the function one है, राइट हैंड लिमिट वन है, लेफ्ट हैंड लिमिट वन है, इसका मतलब ये function x is equal to one पर जीरो पर कॉन्टिन्यूस है। अब बेटा इसका सेकंड क्वेश्चन देखो, मैं सारी बातें यहीं से करता हूँ। लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट ये तो दोनों मिलेंगी बेटा यहीं से, ये यहीं से मिलेंगी। और वैल्यू ऑफ द फंक्शन मतलब एफ ऑफ जीरो आपको कहाँ से मिलेगा, वो आपका ये रहा। क्लियर होगी बात, ये बात समझ में आती है कि नहीं आती है, बोलो बेटा। ठीक है, तो मैं निकालता हूँ सबसे पहले left hand limit. Left hand limit का मतलब जीरो से छोटा, तो limit h tending to zero, आप यहाँ लिखेंगे zero minus h multiply cos of one upon zero minus h.
तो ये आपका क्या बनेगा, ये जा कर के आपका तैयार होगा माइनस एच और cos of minus one upon h, ठीक है। और लिमिट क्या चलेगी, एच टेंडिंग टू ज़ीरो। अगला क्या बनेगा आपका, ये बन जाएगा बेटा, लिमिट क्या बनेगी आपकी, h tending to zero minus h और cos of minus one upon h होता है cos of one upon h. Formula आपको याद रखना है, कॉस ऑफ माइनस थीटा आपको क्या देता है, कॉस ऑफ थीटा देता है। क्लियर होगी बात। अब जरा दिमाग लगाओ, अब जो सोचने की बात है वो बताता हूँ। जैसे ही आप h को जीरो लिखोगे, यहाँ h को जीरो लिखोगे तो minus zero into cos of one upon zero, यही तो बनेगा। तो ये बनेगा आपका minus zero into cos of infinity, और कॉस ऑफ इन्फिनिटी क्या होगा, कोई ना कोई फाइनाइट वैल्यू होगी, कोई ना कोई फाइनाइट वैल्यू होगी। किसके बीच में, माइनस वन से वन के बीच में कोई ना कोई वैल्यू ये जरूर ले रहा होगा, क्योंकि आपको याद है कॉस का ग्राफ कैसा होता है, कॉस का ग्राफ कुछ इस तरह का होता है। तो जब मैं इन्फिनिटी की तरफ बढ़ूंगा तो ये जो ग्राफ है कोई ना कोई वैल्यू जरूर लेगा, लेकिन जरा गौर करो बाहर कौन बैठा हुआ है, ज़ीरो। तो ये ज़ीरो जब इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो आंसर क्या बना देगा, ज़ीरो बना देगा। बोलो बेटा समझ आया कि नहीं आया, ये बात समझ में आई कि नहीं आई, क्लियर हो गया? तो ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। तो फाइनल आंसर इसका कितना आएगा, जीरो आ जाएगा। क्लियर है? तो लेफ्ट हैंड लिमिट मेरी कितनी आ गई, जीरो आ गई। अब बेटा करेंगे राइट हैंड लिमिट, क्या निकालेंगे, राइट हैंड लिमिट निकालेंगे। ये कैसे आएगी, ये आएगी limit h tending to zero और कितना आ जाएगा, zero plus h multiply by cos of one upon zero plus h, ये आ जाएगा। क्लियर है? तो अगला स्टेप क्या बनेगा, limit h tending to zero h into cos of one upon h आ जाएगा। क्लियर होगी बात? अब जैसे ही आप यहाँ पर क्या पुट करोगे, h को जीरो पुट करोगे तो ये आ जाएगा आपका zero into cos of one upon zero, ये आ जाएगा। तो ये बनेगा आपका zero into cos of infinity. Cos of infinity कोई ना कोई वैल्यू जरूर लेगा, कहाँ से कहाँ, माइनस वन से वन के बीच में। लेकिन जरा दिमाग लगाओ, जीरो से जब इसका मल्टीप्लाई करूँगा तो फाइनल आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। बोलो बेटा समझ आया कि नहीं आया? इसका मतलब राइट हैंड लिमिट भी आपकी क्या आ रही है, जीरो आ रही है। और अगर आप गौर से देखें तो वैल्यू ऑफ द फंक्शन भी कितना आ रहा है, एफ ऑफ जीरो कितना आ रहा है इस क्वेश्चन में, ये भी जीरो आ रहा है। ये देखो आप, आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इसका मतलब ये आपका x is equal to zero पर कॉन्टिन्यूअस है। बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, थर्ड पार्ट इसका बताता हूँ। इसमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट ये तो मिलेगी आपको यहाँ से, और वैल्यू ऑफ द फंक्शन मतलब एफ ऑफ जीरो ये तो दिया ही हुआ है, कितना दे रखा है, ये जीरो दे रखा है। तो मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको लेफ्ट हैंड लिमिट कैसे आएगी बेटा, ये देखो लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए मैं निकालूंगा limit एच टेंडिंग टू कितना? Zero h tending to zero लूँगा और यहाँ लिखूँगा ज़ीरो माइनस एच, क्योंकि लेफ्ट हैंड की बात कर रहा हूँ मतलब ज़ीरो से छोटा, ज़ीरो माइनस एच का square multiply sine of one upon zero minus h. इस बात में कोई दिक्कत नहीं। अगला स्टेप आएगा आपका limit h tending to zero, minus h का स्क्वायर क्या बन जाएगा? एच स्क्वायर, और ये आ जाएगा sine of minus one upon h. ये आएगा बेटा limit h tending to zero, sine of minus theta क्या होता है? माइनस साइन थीटा, तो minus h square sine of one upon h. Clear है? अब एक बात बताना, जैसे ही मैं एच की जगह क्या पुट करूंगा? ज़ीरो, तो क्या आएगा मेरा? माइनस ज़ीरो और sine of one upon zero, यही तो आएगा। तो हो जाएगा बेटा माइनस ज़ीरो और sine of one upon zero मतलब इन्फिनिटी। ये कोई फाइनाइट वैल्यू देगा, कहाँ से कहाँ? माइनस वन से वन के बीच में कुछ भी दे देगा, लेकिन जब इसका मल्टीप्लाई मैं जीरो से करूंगा तो फाइनल आंसर ये क्या आएगा? जीरो आ जाएगा। क्लियर होगी बात? इसका मतलब मेरी लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आ गई? जीरो आ गई। कोई प्रॉब्लम नहीं किसी बच्चे को। अब बेटा बात करूंगा राइट हैंड लिमिट की। किसकी बात करूंगा? Right hand limit. Right hand limit कैसे निकलेगी? ये निकलेगी बेटा limit h tending to zero, मतलब आप एच टेंडिंग टू ज़ीरो कर रहे हैं, और क्योंकि राइट हैंड की बात है तो ज़ीरो प्लस एच चलेगा, लेफ्ट में माइनस चलता है, राइट में प्लस चलता है स्क्वायर, तो sine of one upon zero plus h आएगा। तो ये आ जाएगा बेटा आपका जाकर के एच स्क्वायर और साइन ऑफ कितना? वन अपॉन एच, और ये आ जाएगा आपका जाकर के limit h tending to zero. Clear है? अब जब आप एच की वैल्यू ज़ीरो पुट करोगे तो ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो और sine of one upon zero, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी? ये आ जाएगा infinity, zero into sine of infinity. और आप जानते हो साइन इन्फिनिटी क्या होता है? माइनस वन से वन के बीच में कोई वैल्यू लेगा, और जब इसका जीरो से मल्टीप्लाई करूंगा तो आंसर क्या आएगा? जीरो आएगा। क्लियर है? तो राइट हैंड लिमिट भी आपकी कितनी आ गई? जीरो। और वैल्यू ऑफ द फंक्शन तो आपको दिख ही रहा है कितना दे रहा है, ये जीरो दे रहा है। मतलब जब x बराबर जीरो पुट करता हूँ तो फंक्शन क्या आंसर दे रहा है? जीरो दे रहा है। इसका मतलब है left hand limit is equal to right hand limit और is equal to value of the function, ये तीनों सेम है, तो ये फंक्शन आपका x is equal to zero पर कॉन्टिन्यूअस है। अब बेटा इसका लास्ट पार्ट देखो आप, फोर्थ पार्ट देखो क्या कहता है। ये कहता है कि f of x is equal to mod of sine x upon x if x is not equal to zero and x is equal to zero पर वन आ रहा है। इसका मतलब है लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट ये दोनों तो मुझे किससे मिलेंगी? इस वाले से मिल जाएंगी। और वैल्यू ऑफ द फंक्शन मतलब एफ ऑफ ज़ीरो ये मुझे दे ही रहा है, कितना डायरेक्ट दे रहा है? वन दे रहा है। तो मैं सबसे पहले क्या निकालूंगा? लेफ्ट हैंड लिमिट निकालूंगा। क्या आएगी? ये आएगी limit h tending to zero, ठीक है। अब क्योंकि मैं लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल रहा हूँ तो जीरो माइनस करके चलूँगा, तो ये आएगा mod of sine of zero minus h, इसका मॉड ले लिया और डिवाइडेड बाय कितना? जीरो माइनस एच ले लिया। क्लियर है? तो ये कितना आएगा? ये आ जाएगा limit H tending to zero mod of sine of minus h, इसका मॉड डिवाइडेड बाय कितना, माइनस एच। नेक्स्ट क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा बेटा लिमिट कितनी आएगी, h tending to zero mod of sine of minus theta होता है बेटा साइन थीटा। याद रखना साइन ऑफ माइनस थीटा कितना होता है, साइन ऑफ माइनस थीटा होता है आपका जाकर के माइनस साइन ऑफ थीटा, तो ये आएगा आपका माइनस साइन एच। क्लियर है, और डिवाइडेड बाय कितना आएगा, माइनस एच आएगा। तो अगला स्टेप क्या बनेगा, limit h tending to zero. अब आपका ये मॉड लगा हुआ है तो फाइनल आंसर क्या आएगा आपका, साइन ऑफ एच ही आना है और divided by minus h. Clear है, ये चीज़ आएगी। समझ आया कि नहीं आया? अरे भाई मॉड तो हमेशा पॉजिटिव ही खुलेगा, कुछ भी हो ये तो हमेशा पॉजिटिव खुलना है। क्लियर है। अब जरा दिमाग लगाओ, इतनी चीज़ की वैल्यू क्या हो गई, प्लस वन, और एक माइनस बाहर लगा हुआ है तो टोटल क्या आएगा आपका आंसर, माइनस वन। इसका मतलब है लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आ गई, माइनस वन। ये कैसे हुआ आपको अच्छी तरह पता है। फार्मूला क्या होता है, फार्मूला होता है limit x tending to zero sine x upon x कितना होता है ये वन। ये फार्मूला मैंने कहाँ अप्लाई कर दिया, मैंने इस जगह पर यहाँ से यहाँ तक अप्लाई कर दिया। तो मेरी लेफ्ट हैंड लिमिट आई कितनी, माइनस वन। तो यहाँ लिख देता हूँ माइनस वन आ गई मेरी लेफ्ट हैंड लिमिट। क्लियर है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। अब आगे चलते हैं। अब बेटा निकालेंगे हम क्या, राइट हैंड लिमिट निकालेंगे। राइट हैंड लिमिट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, वही बात है, लिमिट एच टेंडिंग टू कितना, जीरो। तो ये क्या आ जाएगा, mod of sine of zero plus h divided by कितना, जीरो प्लस एच। क्लियर हो गई बात। तो अगला स्टेप क्या आएगा, limit h tending to zero mod of sine h upon h. तो ऑब्वियस ही बात है, बाहर कैसे खुल के आएगा ये, sine of h upon h, और लिमिट कितनी आ जाएगी, एच टेंडिंग टू ज़ीरो। तो गौर करो ये चीज़ कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। ये कितनी आ रही है आपकी, वन आ रही है। क्लियर है कि नहीं, ये बात समझ में आई कि नहीं आई? ये वैल्यू आपकी वन आ रही है, समझ गए। तो राइट हैंड लिमिट आपकी आ गई वन, लेफ्ट हैंड लिमिट आई माइनस वन, और वैल्यू ऑफ द फंक्शन क्या आ रहा है, वैल्यू ऑफ द फंक्शन आ रहा है आपका वन। ये देखिए दे रखा है, ये ये वैल्यू ऑफ द फंक्शन है। इसका मतलब ये तीन अलग बातें आ रही हैं, ये माइनस वन आ रहा है, ये वन आ रहा है, ये वन आ रहा है, इक्वल तो नहीं आ रहा है। अगर ये इक्वल नहीं आ रहा है तो फिर क्या होगा, ये आपका डिसकॉन्टिन्यूस हो जाएगा। ये फंक्शन कैसा है, डिसकॉन्टिन्यूस है at x is equal to zero पर। बोलो बेटा समझ में आया कि नहीं आया, ये चीज़ समझ में आई कि नहीं आई, क्लियर होगी बस। बेटा प्रॉब्लम नंबर सिक्स देखेंगे, test for continuity at x is equal to a पर चेक करना है हमें। किस पे चेक करना है, x is equal to a पर चेक करना है, क्या आएगा। तो बेटा मैं बताता हूँ आपको क्या आएगा। ये यहाँ से आपकी लेफ्ट हैंड लिमिट निकलेगी और राइट हैंड लिमिट निकलेगी, और वैल्यू ऑफ द फंक्शन मतलब एफ ऑफ ए आपका कितना दे रहा है, ये डायरेक्ट जीरो दे रहा है। तो सबसे पहले मैं काम करूँगा किस पर, लेफ्ट हैंड लिमिट पर काम करूँगा। कितनी आएगी, ये आएगी लिमिट आपकी h टेंडिंग टू ज़ीरो। अब क्योंकि लेफ्ट हैंड की बात कर रहा हूँ इसलिए जीरो माइनस एच बन के चलेगा, तो ये आएगा आपका जा करके zero minus h minus a, clear है, और cos of one upon zero minus h minus a, ये आएगा। इतनी बात में कोई दिक्कत नहीं है। अगला स्टेप देखो बेटा क्या बनेगा, अगला स्टेप बनेगा limit h tending to zero, ये बन जाएगा बेटा minus of a plus h, मैंने माइनस कॉमन ले लिया, और कॉस ऑफ माइनस अगर कॉमन ले लूँ तो one upon a plus h बनेगा। अब एक फार्मूला आप खूब अच्छी तरह जानते हो, कॉस ऑफ माइनस थीटा क्या होता है बेटा, कॉस ऑफ थीटा होता है। ये मैं अप्लाई कर दूंगा, तो जैसे ही ये अप्लाई करूंगा तो देखो बेटा क्या आएगा, नेक्स्ट स्टेप में आपका आ जाएगा limit h tending to zero minus of a plus h और cos of one upon a plus h, ये आ जाएगा। इतने में कोई दिक्कत नहीं। अब अगर मैं h को क्या पुट करूंगा, जीरो, अगले स्टेप में h को जीरो पुट करूंगा तो क्या आएगा, minus a cos of one upon a, ये मेरी लेफ्ट हैंड लिमिट आ जाएगी। कोई दिक्कत नहीं इसमें किसी को, ये मेरी लेफ्ट हैंड लिमिट आई। अब मैं निकालूंगा right hand limit. Right hand limit के लिए क्या करोगे बेटा, राइट हैंड लिमिट के लिए आप करोगे राइट हैंड लिमिट, इसके लिए करोगे आप लिमिट क्या, एच टेंडिंग टू ज़ीरो, ये आ जाएगा बेटा आपका जा करके, क्योंकि ज़ीरो की बात कर रहा है तो zero plus h minus a cos of one upon zero plus h minus a, ये आ जाएगा, ये चीज़ आ जाएगी। तो अगला स्टेप क्या बनेगा, ये बनेगा लिमिट कितना, एच टेंडिंग टू ज़ीरो, ये आ जाएगा बेटा एच माइनस ए, और यहाँ क्या आएगा कॉस ऑफ कितना आ जाएगा one upon h minus a, ये चीज़ आ जाएगी। अब जब मैं एच की जगह क्या पुट करूँगा, ज़ीरो पुट करूँगा, तो देखो क्या होगा, ये आएगा minus a cos of one upon minus a आएगा, ठीक है। और दोबारा से मैं यही फार्मूला अप्लाई करूँगा तो फाइनल आंसर क्या बनेगा, minus a cos of one upon a, ये आ जाएगा। क्लियर है। तो आपकी राइट हैंड लिमिट क्या आ गई, आपकी राइट हैंड लिमिट ये आ रही है, लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आ रही है, ये आ रही है, ये दोनों तो सेम है। लेकिन ज़रा गौर करो, x is equal to a पर वैल्यू ऑफ द फंक्शन कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। ये चीज़ कितनी आ रही है, जीरो आ रही। तो वैल्यू ऑफ द फंक्शन मेरा कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है, जबकि left hand right hand limit आपकी सेम आ रही। लेकिन ये आपस में तीनों इक्वल तो नहीं हुए, इसका मतलब ये function x is equal to a पर डिसकॉन्टिन्यूस हो गया। कैसा हो गया, डिसकॉन्टिन्यूस हो गया।
ये प्रॉब्लम देखो बेटा, प्रॉब्लम नंबर सेवन कहता है examine the continuity of f of x at x is equal to pi by two. तो left hand limit right hand limit तो बेटा यहीं से निकलेगी, ठीक है। और value of the function x is equal to pi by two पर कितना दे रखा है, वन दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं। तो पहले मैं बात करता हूँ किसकी, लेफ्ट हैंड लिमिट की। क्या करूँगा, limit h tending to zero cos of, क्योंकि पाई बाई टू पे चेक करना है तो pi by two minus h चलेगा, क्या चलेगा, pi by two minus h divided by pi by two और minus pi by two minus h. Clear होगी बात। तो अगला स्टेप क्या आएगा, ये आ जाएगा limit h tending to zero. अगर आप गौर से देखें तो ये फार्मूला है ट्रिगोनोमेट्री का, क्या लगता है ये, कॉस ऑफ 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है। तो ये हो गया बेटा आपका जा करके साइन ऑफ एच, कितना आ गया, sine of h upon pi by two minus pi by two और प्लस का एच आ गया, इससे ये कैंसिल हो गया। तो अगला स्टेप क्या आएगा, ये आएगा limit h tending to zero, ये आ जाएगा sine of h upon h, और ये डायरेक्ट लिमिट क्या होती है, वन होती है। इसका मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट आपकी क्या आ गई, वन आ गई। बोलो बेटा कोई दिक्कत नहीं। तो बेटा लेफ्ट हैंड लिमिट आपकी कितनी आ गई थी, वन आ गई थी। लेफ्ट हैंड लिमिट आपकी वन आ गई, लेफ्ट हैंड लिमिट कितनी आ गई थी, वन। अब मैं बात करूंगा किसकी, राइट हैंड लिमिट की। क्या निकालूंगा, right hand limit. Right hand limit कैसे आएगी वो देखो, यहाँ लिखूंगा limit h tending to zero cos of कितना, cos of pi by two plus h divided by pi by two minus pi by two और प्लस में कितना एच, ये चीज़ आ जाएगी। इस पाई बाई टू से पाई बाई टू कैंसिल, इस माइनस ए प्लस माइनस हो जाएगा। और कॉस 90 प्लस थीटा कितना होता है, कॉस 90 प्लस थीटा होता है बेटा माइनस साइन थीटा, कितना होता है माइनस साइन थीटा। तो ऊपर आ जाएगा minus of sine of h divided by minus of h, इस माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो जो कुछ बच गया उसका आंसर कितना आएगा, वन आएगा। इसका मतलब है राइट हैंड लिमिट कितनी आ रही है आपकी, राइट हैंड लिमिट आपकी वन आ गई। गॉट the idea. तो लेफ्ट हैंड लिमिट पता, राइट हैंड लिमिट पता और वैल्यू ऑफ द फंक्शन पता, मतलब ये वन है, ये वन है और ये भी आपका वन है। इसका मतलब ये function x is equal to pi by two पर कॉन्टिन्यूस है। Got the idea. Problem number eight देखो बेटा, क्या कहता है, which of the following functions are continuous at the indicated points. Continuity check करनी है। तो देखो बेटा x is equal to zero पे चेक करना है, तो लेफ्ट हैंड लिमिट कहाँ से मिलेगी, जहाँ पर जीरो से छोटा होगा। जीरो से स्मॉल किस में मिल रहा है, ऊपर वाले में, तो लेफ्ट हैंड लिमिट तो आपको इससे मिल जाएगी, राइट हैंड लिमिट आपको इससे मिल जाएगी। और वैल्यू ऑफ द फंक्शन किससे मिलेगा, ऊपर वाले से या नीचे वाले से? ऑब्वियस सी बात है नीचे वाले से, क्योंकि जीरो उसी में है।
यहाँ पर ज़ीरो है ना, तो वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन आपको इसी से मिलेगा। क्लियर होगी बात? अब तो आप आसानी के साथ कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? ये क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हो, ठीक है। इसी तरह से आप अगले वाले क्वेश्चन में आओ, जीरो पर मुझे कॉन्टिन्यूटी चेक करनी है, तो लेफ्ट हैंड कहाँ मिलेगी? जीरो माइनस एच का मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट होता है, जीरो माइनस एच का मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट होता है कि नहीं होता? तो जीरो से छोटा, तो जीरो से छोटा कौन सा है? यही वाला तो है आपका, तो ये आपको लेफ्ट हैंड लिमिट दे देगा, तो ये आपको राइट हैंड लिमिट दे देगा। अब जीरो वाला पॉइंट है कहाँ पर? जीरो वाला पॉइंट नीचे वाले में देख रहे हो आप, इसका मतलब वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन भी आपको नीचे वाला दे देगा। बिल्कुल सिमिलर फैशन में लेफ्ट हैंड लिमिट आपको कहाँ से मिलेगी? इस वाले में ऊपर से मिलेगी, राइट हैंड लिमिट नीचे से मिलेगी इस वाले फंक्शन से, और वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन भी आपको यहीं से मिल जाएगा क्योंकि जीरो इसी के अंदर इंक्लूड है। सारे के सारे एक जैसे क्वेश्चन है, कोई डिफरेंस नहीं है। तो लिमिट निकालना मैंने आपको सिखा दिया, तो कोई एक क्वेश्चन बताता हूँ, इसका थर्ड पार्ट बता देता हूँ, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए मैं क्या करूँगा बेटा, लेफ्ट हैंड लिमिट निकालने के लिए करूँगा limit h tending to zero, अब two minus zero minus h आएगा, तो ये माइनस इसको क्या कर देगा प्लस, तो ये आ जाएगा टू प्लस एच, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका टू प्लस एच, और जब एच की जगह जीरो पुट करूँगा तो आंसर क्या आएगा आपका टू आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, आ गया समझ में। अब मैं निकालूंगा right hand limit, right hand limit कैसे निकलेगी? राइट हैंड लिमिट निकालने के लिए मैं लिखूंगा लिमिट क्या, एच टेंडिंग टू ज़ीरो, और ये नीचे वाले से निकलेगी, तो ये आ जाएगा आपका टू प्लस क्या, ज़ीरो प्लस एच, तो ये बनेगा बेटा जा करके टू प्लस एच, और जैसे ही एच की जगह जीरो पुट करोगे आपका आंसर क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। क्लियर होगी बात। अब मैं निकालूंगा वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन, वो कहाँ से निकलेगा, वो भी नीचे से निकलेगा, इसका मतलब है एफ ऑफ ज़ीरो, तो ये कितना आ जाएगा two plus zero that is equal to two, तो ये आपका टू आ गया। अब अगर आप गौर करें, ये वैल्यू टू है, ये वैल्यू टू है और ये वैल्यू टू है, इसका मतलब अब यह फंक्शन आपका कैसा है, कॉन्टिन्यूअस है, क्योंकि तीनों चीज़ें एक जैसी आ रही हैं। गॉट द आइडिया। ये क्वेश्चन देखो बेटा, हमें यहाँ लिमिट निकालनी है, ओ सॉरी कॉन्टिन्यूटी निकालनी है, तो किस पॉइंट पर निकालूं? पहले वाले क्वेश्चन पर आप जरा थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करो, किस पॉइंट पर निकालूं। ऐसे दे रहा है तो सीधे सीधे x is equal to one पे निकालनी है, ठीक है। तो x is equal to one का मतलब जब मैं लेफ्ट हैंड लिमिट की बात करूँगा तो ज़रा दिमाग लगाओ, क्या लिखूंगा, वन माइनस एच लिखूंगा कि नहीं लिखूंगा? एक्स की जगह क्या लिखा करूँगा, वन माइनस एच, मतलब वन से छोटा। तो एक्स वन से छोटा, अरे एच की कोई ना कोई वैल्यू तो आएगी, जब वन में से वो सब्ट्रैक्ट होगा तो वन से तो छोटी वैल्यू आएगी, इसका मतलब एक्स मुझे वन से छोटा चाहिए, और एक्स वन से छोटा है कहाँ पर, यहाँ पर है, देखो x is less than equal to one, तो लेफ्ट हैंड लिमिट तो बेटा आएगी यहाँ से, राइट हैंड लिमिट आ जाएगी यहाँ से। Value of the function, value of the function मतलब आपको निकालना है एफ ऑफ वन, तो एफ ऑफ वन तो उससे निकलेगा ना जिसमें वो वन होगा, तो वन कहाँ पर है बेटा, वन आपका साफ दिखाई दे रहा है, वन आपका ये रहा इस वाले में, इसका मतलब वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन आपको कहाँ से मिलेगा, वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन आपको ऊपर वाले से ही मिलेगा। क्लियर होगी बात। तो इस वाले फंक्शन से आपको वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन मिलेगा और लेफ्ट हैंड लिमिट मिलेगी, और इस वाले से राइट हैंड लिमिट मिल जाएगी। Got the idea. Similar fashion में एक्स वन से छोटा है, मतलब वन से छोटा मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट यहीं से निकलेगी, क्लियर होगी बात? राइट हैंड लिमिट फिर आपकी नीचे वाले से आ जाएगी और वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन भी आपका नीचे वाले से आ जाएगा, क्योंकि वन वाला जो पॉइंट है इसी के अंदर है। ये देख रहे हो ना आप, वन वाला पॉइंट इसके अंदर है यहाँ पर। क्लियर हो गया, ये भी आपका क्लियर है। नेक्स्ट देखो बेटा, एक्स वन से छोटा मतलब ये लेफ्ट हैंड लिमिट दे देगा। अगले क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ इसकी, ये आपको लेफ्ट हैंड लिमिट दे देगा, ये आपको राइट हैंड लिमिट दे देगा और ये आपको वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन दे देगा। क्लियर हो गई बात? तो लेफ्ट हैंड, राइट हैंड और वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन, काम करने का तरीका सेम है। नेक्स्ट देखो बेटा, ये x is greater than one है, मतलब वन से बड़ी वैल्यू है, तो ये तो मेरे को दे देगा बेटा राइट हैंड लिमिट। यहाँ x वन से छोटा है तो ये दे देगा लेफ्ट हैंड लिमिट, और वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन मुझे कौन दे देगा? ऑब्वियस ही बात है, ये वाला फंक्शन मुझे वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन दे देगा। क्लियर है? और नेक्स्ट देखो, यहाँ से x is not equal to one है, x हमारा वन के इक्वल नहीं है, तो यही मेरी लेफ्ट हैंड लिमिट देगा, यही मेरी राइट हैंड लिमिट देगा। क्लियर है? और वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन आपको कौन दे देगा? वैल्यू ऑफ द फ़ंक्शन आपको ये दे रखा है एन माइनस वन। क्लियर है? तो मैं आपको ये लास्ट वाला ही बता देता हूँ, बाकी तो काम बहुत सरल है, आप आसानी के साथ कर सकते हो। लास्ट वाला थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, ये मैं बता देता हूँ आपको। क्लियर है? देखो बेटा, हमारे पास क्या है क्वेश्चन, हमारे पास क्वेश्चन है लिमिट। अब मैं निकाल रहा हूँ इसकी लेफ्ट हैंड लिमिट। ठीक है, लिमिट आपका क्या आ जाएगा, h tending to zero. हाँ बेटा, लेफ्ट हैंड लिमिट निकालनी है तो क्या करूँगा मैं, यहाँ लिखूंगा बेटा वन माइनस एच इसकी power n minus one upon one minus h minus one. Clear है? तो ये क्या आ जाएगा, अगला स्टेप ये आ जाएगा limit h tending to zero one minus h इसकी power n minus one upon one minus h minus one. इस वन से वन कैंसिल हो गया, तो अगला स्टेप क्या आ जाएगा, limit h tending to zero one minus h की पावर कितना, एन माइनस वन अपॉन कितना, माइनस एच। क्लियर हो गया, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब जो अगला स्टेप आएगा वो देखो, मैं आपको बताता हूँ। आपने एक फार्मूला पढ़ रखा होगा, प्लस वन में था, वन प्लस एक्स की पावर एन, तो इसको आप ये एक्सपोनेंशियल वो हो जाएगी आपकी बाइनोमियल फॉर्म हो जाएगी, one plus n x plus n into n minus one x square upon factorial two plus dash dash dash, इस तरह से चलता था ये। क्लियर होगी बात? तो उस चीज़ को जब मैं अप्लाई करूँगा तो यहाँ x की जगह माइनस एच लिखना है और कुछ भी नहीं है। क्लियर होगी बात? तो क्या बनेगा ये बता देता हूँ। ये बनेगा बेटा, बेटा मेरा जाकर के वन माइनस कितना बनेगा, n h plus n into n minus one और माइनस एच का स्क्वायर और डिवाइडेड बाय कितना, फैक्टोरियल टू, फैक्टोरियल टू मतलब टू इंटू वन और प्लस डैश डैश डैश, इस तरह से चलेगा ये। क्लियर है? ये तो आगे मेरी कितने की वैल्यू, ये वैल्यू आगे मेरी इतने पोर्शन की, और एक माइनस वन मेरा ये आखिरी में है ही है। क्लियर होगी बात? और फिर डिवाइडेड बाय क्या, डिवाइडेड बाय माइनस ऑफ एच। बोलो करूँगा कि नहीं करूँगा? इतनी बात में कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ क्या लगा दूंगा, limit h tending to zero. Very very important, मैंने ये फार्मूला अप्लाई किया है, इसको आप अच्छी तरह देख लो। क्लियर होगी बात? जहाँ जहाँ x है वहाँ मैं क्या लिख दूंगा, माइनस एच लिख दूंगा। क्या कर दूंगा, माइनस एच लिख दूंगा। ये आपका x है ना, यहाँ माइनस एच लिख दूंगा, यहाँ माइनस एच लिख दूंगा, यहाँ माइनस एच लिख दूंगा। क्लियर है? तो ये मेरा बन जाएगा। अब जरा दिमाग लगाना, अब कॉमन सेंस की बात है, थोड़ा सोचना, ठीक है। अब जब मैं इसको ओपन करूंगा तो इस वन से ये वन तो कैंसिल हो गया, ये तो मानते हो कि नहीं मानते हो? अब जो बचा हुआ हिस्सा है उसमें h कॉमन आ रहा है, देखो h यहाँ पर भी है, h यहाँ पर भी, बहुत सारे h होंगे, तो वो h आपका कॉमन आ जाएगा। तो अगला स्टेप क्या आएगा, वो आएगा limit h tending to zero minus h, मैंने जो है सॉरी h ही कॉमन ले लेता हूँ, h मैंने कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बचा, minus n plus n into n minus one upon factorial two और कितना, माइनस एच, ठीक है, या एच ही लगा लो, एच का स्क्वायर हो गया था वो एच लगा लो, और प्लस डैश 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 ये आ जाएगा, और डिवाइडेड बाय कितना, डिवाइडेड बाय आपका कितना है ये माइनस का एच। इस एच से ये एच कैंसिल हो गया, बोलो समझ आया कि नहीं आया? इस एच से एच कैंसिल हो गया तो बचा क्या, आपके पास बचा limit h tending to zero, यहाँ क्या बचा minus n plus n into n minus one into h divided by factorial two और प्लस डैश डैश डैश, और अपॉन में कितना आ रहा है, अपॉन में माइनस वन आ रहा है। अब एक कॉमन सेंस की बात बताता हूँ आपको, कॉमन सेंस की बात बताता हूँ। अगर मैं h की वैल्यू कितनी लिख दूँ, ज़ीरो, तो आगे भी h आएंगे, सबकी जगह ज़ीरो होगा। इसका मतलब ये पूरा का पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो कुछ भी होगा सब ज़ीरो बन जाएगा, बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? तो बचेगा क्या, यहाँ से बचेगा माइनस एन और नीचे से बचेगा माइनस वन, इस माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो फाइनल आंसर क्या आएगा आपका, एन आ जाएगा। कितना आएगा बेटा, एन आ जाएगा। ये आ गई आपकी left hand limit. Got the idea और नॉट? ये आपकी लेफ्ट हैंड लिमिट आ गई। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, लेकिन मैंने एक एक स्टेप आपको समझाने की कोशिश की है। तो ये आ जाएगा आपका एन। क्लियर होगी बात? अब हम निकालेंगे राइट हैंड लिमिट। तो लेफ्ट हैंड लिमिट कितनी आ गई बेटा आपकी, एन आ गई। अब मेरा इंटरेस्ट किस में है, अब मेरा इंटरेस्ट है राइट हैंड लिमिट में। किस में है, right hand limit. Right hand limit कैसे निकालूंगा, मैं यहाँ लिखूंगा limit h tending to zero. अब यहाँ लिखूंगा, क्योंकि वन पे निकाल रहा हूँ तो वन प्लस एच कितना लिखूंगा, वन प्लस एच और इसकी पावर कितनी, n minus one upon one plus h minus one. इस वन से वन कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा वन प्लस एच इसकी whole power n minus one divided by कितना एन।
और लिमिट कितनी, एच टेंडिंग टू ज़ीरो, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं दोबारा से वही फार्मूला अप्लाई करता हूँ, क्या, वन प्लस एक्स इसकी पावर कितनी, एन, तो क्या आएगी one plus n x plus n into n minus one, क्या x square upon factorial two और प्लस डैश डैश डैश। ये फार्मूला अप्लाई करूँगा। जब मैं ये फार्मूला अप्लाई करूँगा तो ज़रा ध्यान देना, इस x की जगह मैं क्या पुट करूँगा, h put करूँगा। H put करूँगा तो देखो क्या आएगा, ये आ जाएगा बेटा जा करके आपका one plus n h plus n into n minus one h square upon कितना factorial two plus dash dash dash. ये वैल्यू तो आगे बेटा जा करके कितने हिस्से की, इतने हिस्से की आ गई, ये इतने पोर्शन की वैल्यू आ गई। लेकिन बाद में क्या है आपका माइनस वन भी है और डिवाइडेड बाय कितना है, डिवाइडेड बाय आपका एच है। इतनी बात में कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ क्या लगा रखा है, limit h tending to zero. बोलो इतना समझ आया कि नहीं आया? अब अगला स्टेप देखो बेटा क्या आएगा, नेक्स्ट स्टेप बताता हूँ आपको क्या आएगा। देखो गौर करो जरा, इस वन से ये वाला वन कैंसिल हो गया, एच यहाँ पर भी है, एच यहाँ पर भी है, ऐसे बहुत सारे एच आपको आगे भी मिलेंगे। तो एच कॉमन आ करके नीचे वाले एच को काट देंगे तो बचेगा क्या आपके पास, limit h tending to zero, यहाँ एन बचेगा, यहाँ n into n minus one into h upon factorial two बचेगा, प्लस डैश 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 कुछ बचेगा। एच कॉमन आके कट गया, ये वाला एच कॉमन आके कट चुका है। अब दिमाग लगाओ, जैसे ही मैं एच की वैल्यू क्या पुट करूँगा यहाँ जीरो, तो ये चीज़ जीरो पुट करते ही ये पूरा पोर्शन जीरो, आगे भी एच जीरो पुट करते ही सारे पोर्शन जीरो बन जाएंगे, तो सिर्फ बचेगा क्या आपके पास, एन बचेगा। इसका मतलब आपकी राइट हैंड लिमिट भी कितनी आ गई, एन आ गई। बोलो बेटा समझ आया कि नहीं आया? आपकी राइट हैंड लिमिट भी एन आ गई। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ राइट हैंड लिमिट कितनी आई, एन। लेफ्ट हैंड कितनी आई थी, एन आई थी। तो ये एन आ गया, ये एन आ गया। लेकिन वैल्यू ऑफ द फंक्शन अगर आप गौर से देखें, क्या देखें, वैल्यू ऑफ द फंक्शन, तो ये कितना आ रहा है, एन माइनस वन आ रहा है। तो एक चीज़ एन है, दूसरी चीज़ एन है और तीसरी चीज़ क्या है, एन माइनस वन। तो ये दोनों तो इक्वल हैं, लेकिन ये इसके इक्वल नहीं है। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब ये फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस है at x is equal to one पर। गॉट the idea और नॉट? क्लियर हो गई बात कि नहीं हो गई? खूब अच्छी तरह सोच लो बेटा, क्लियर हो गया? तो ये फंक्शन आपका डिसकॉन्टिन्यूअस आएगा, ठीक है। Thank you.